नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में मैं कुछ कुछ बहुत ही अच्छी अच्छी न्यूज़ आपको देने वाला हूं, तो उसके लिए आप थोड़ा सा बने रहिए। उससे पहले बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में जो कि जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पर। दोस्तों, कल, आ, न्यूज़ एक आ रही थी जिसने काफ़ी ज़्यादा लोगों को परेशान कर दिया था, और वो न्यूज़ थी कि 8 लाख लो, आ, केसेस जो हैं वो पार हो गए हैं। मतलब केसेस की जो, आ, काउंटिंग है, केसेस की जो संख्या है वो 8 लाख पार हो चुकी है। 8 लाख सुनते ही सारे लोग इतने ज़्यादा भयभीत हो गए, इतने ज़्यादा परेशान हो गए, इतने ज़्यादा पैनिक हो गए थे कि I don't know what to say. 8 lakh is the number of the infection rate, but किसी ने भी ये नोटिस नहीं किया कि 5 लाख लोग रिकवर भी हुए हैं, 5 लाख से ज़्यादा लोग रिकवर भी हुए हैं। ये शायद किसी ने नोटिस नहीं किया। तो दोस्तों, आप सभी को सबसे पहले बताना चाहता हूं कि 5 लाख से ज़्यादा जो लोग हैं वो रिकवर भी हुए हैं और इसीलिए पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। अब जो केसेस आ रहे हैं वो बहुत ही माइल्ड केसेस आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा सीरियस केसेस नहीं आ रहे हैं जिसमें कोरोना के सिम्टम्स आते ही वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ रही है, कोरोना के सिम्टम्स मिलते ही को बहुत ज़्यादा कोई सीरियस कंडीशन हो रही है। तो अब जो केसेस आ रहे हैं बहुत माइल्ड केसेस आ रहे हैं और घर पर भी इंसान ठीक हो रहा है, घर पर भी उनकी अच्छी रिकवरी हो रही है, घर पर भी इम्यूनिटी बढ़ रही है। ये बहुत अच्छी चीज़ है कि इम्यूनिटी अब धीरे-धीरे बढ़ना शुरू हो गई है, इम्यूनिटी अब धीरे-धीरे लोगों के अंदर डेवलप होना शुरू हो गई है। दोस्तों, अभी जो करंट सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए, और अभी जो मैं ये वीडियो बना रहा हूं ये अगर सिचुएशन नोटिस करी जाए तो 62.4 से ज्यादा से ज्यादा कह रहा हूं, 62.4 से ज्यादा की इंडिया की रिकवरी चल रही है। 62.4 से ज्यादा की रिकवरी रेट अगर है तो इसका मतलब है कि बहुत जल्द 65 और 70 हमें देखने को मिलेगा। जैसा कि मैंने वीडियोस में ऑलरेडी बोला हुआ है कि जुलाई के एंड तक आते आते हम 70 से क्रॉस कर चुके होंगे, इसके पूरे पूरे चांसेस हमें यहां पर दिखाई देते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण बात है, ध्यान से सुनिएगा। I hope आप सभी खुश होंगे ये चीज सुन के। दोस्तों, आठ Vaccine, आठ Vaccine चाइना की ह्यूमन ट्रायल पे आ चुकी है। चाइना की 8 Vaccine ह्यूमन ट्रायल पे चल रही है और उसमें भी 8 Vaccine जो है ह्यूमन ट्रायल पर चल रही हैं और उसमें भी एक बहुत, अ, इंपॉर्टेंट जो Vaccine है वो सेकेंड ट्रायल पा-, अ, के अंदर आ चुकी है। सेकेंड ट्रायल मतलब कि बहुत ही नज़दीक है ह्यूमन ट्रायल के। ह्यूमन ट्रायल में भी उनका सेकेंड ट्रायल चल रहा है। उसका अगर नाम आप लोगों ने नहीं सुना हो तो जीजैफ करके एक Vaccine है चाइना की, जो कि ह्यूमन ट्रायल के सेकंड फेज में आ चुकी है और बहुत जल्द ये कहीं ना कहीं अच्छी न्यूज़ दे सकती है। इसके पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं।
इसके अलावा दोस्तों रूस की एक वैक्सीन है जो भी यहां पर लास्ट फेज में आ चुकी है और बहुत जल्दी अपना ह्यूमन ट्रायल खत्म करने वाले हैं। ह्यूमन ट्रायल की बात कर रहा हूं मैं, नॉर्मल वैक्सीन या नॉर्मल ट्रायल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं ह्यूमन ट्रायल की, जो कि इंडिया में भी बहुत जल्द शुरू होने वाला है। आज कल में ह्यूमन ट्रायल शुरू होने वाला है। ह्यूमन ट्रायल का प्रोसेस चल रहा है, अभी काफी हद तक प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और ह्यूमन ट्रायल यहां पे शुरू होने वाला है। इंडिया में ह्यूमन ट्रायल जो है वो 11-12 तारीख के आसपास शुरू होने की पूरी पूरी उम्मीद है, जब बुध हमारे मार्गी हो जाएंगे तब। तो ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छा संकेत है। ह्यूमन ट्रायल जब इंडिया में शुरू होगा तो उसके भी पूरे पूरे होने की चांसेस बहुत अच्छे बनते हैं। इसी के साथ अमेरिका की जो कंपनी है जो वैक्सीन बना रही है, उसने अभी अभी रिसेंटली पैकेजिंग कंपनी से डील कर ली है और बहुत बड़े पैकेजिंग लॉट को तैयार करने की बात यहां पर चल रही है। तो कहीं ना कहीं ग्रहों की जो ये पोजीशन है ये ये चीज भी दिखाती है कि यहां से भी वैक्सीन आने के चांसेस बनते हैं। तो दोस्तों अभी जो बहुत ज़्यादा जो केसेस हमें दिख रहे हैं सभी जगह, ऑलमोस्ट सभी जगह, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया की तीन जगहों की बात मैं स्पेशली कर रहा हूं, इन तीन जगहों पर जो केसेस हमें बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं ये एंड है, ये स्लोप डाउन है। आप थोड़ा सा एक चीज सोचिएगा, जब भी पिरामिड अगर आपने कभी देखा हो कि पिरामिड कैसा होता है, पिरामिड होता है एक ट्रायंगल शेप का पिरामिड होता है। जब हम नीचे से ऊपर जाते हैं, पिरामिड के टॉप पर जब जाते हैं तो उसमें मेहनत लगती है, प्रोसेस स्लो होता है, बट कहीं ना कहीं नंबर ऑफ the speed वहां पर भी इंक्रीज होती है, बट स्लो होती है। जब पिरामिड पे पहुंचते हैं तो स्टेबिलिटी आती है, जो कि इंडिया में ऑलरेडी आ चुकी है। उसके बाद जब पिरामिड से हम नीचे उतरते हैं तो हमारे पास क्योंकि स्लोप डाउन है तो हमारी स्पीड तेज होती है, और ये वही कोरोना के केसेस की स्पीड है जो कि स्लोप डाउन में चल रही है, जहां पर स्पीड बहुत ज्यादा है। It means कि अब बहुत जल्दी ये बेस पे पहुंचने वाले हैं और बहुत जल्दी इंफेक्शन रेट खत्म होने वाली है, ड्रेन होने वाली है, इसके पूरे पूरे चांसेस यहां पर दिखाई देते हैं। तो इसीलिए दोस्तों आने वाले तीन महीने जो हम, जो कि हम शुरू से बात कर रहे हैं, 15 जुलाई के बाद का जो समय है वो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। बहुत जल्दी, बहुत नजदीक है हम इस समय के, बहुत ज्यादा दूर नहीं है अब ये समय। और 15 जुलाई के बाद का जो समय है ये बहुत ही ज्यादा खास यहां पर दिखाई देने वाला है। काफी सारी चीजें जो है वो अच्छी चल रही हैं, ऐसी बात नहीं है कि कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है। आप देखिए शुरू से जहां पर वॉर की सिचुएशन पूरी की पूरी बन चुकी थी, मिलिट्री बेस तैयार हो चुका था, आप बहुत सारे जो चीजें जो थी कंट्रोवर्शियल चीजें थी, थी वो बाहर आ चुकी थी, काफी चीजें हो चुकी थी, बट इंडिया और चाइना के बीच में किसी भी तरह का वॉर यहां पर नहीं हुआ। चीजें जो है वो एकदम से शांत हो गई। आज न्यूज पे आप देख लीजिए, किसी भी न्यूज चैनल पे इंडिया और चाइना के वॉर के बारे में अगर कुछ भी बताते हो तो इसी तरह से दूसरी जो चीजें चल रही है वो ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। जैसे कि मैं बार-बार बोल चुका हूं, बारिश समस्या बढ़ने वाली है, बारिश समस्या बढ़ाने वाली है यहां पर, और ये चल रहा है, ये बढ़ा रही है। असम की तरफ देखिए आप, आप मुंबई की तरफ देखिए आप, आप कौसी उत्तर प्रदेश की तरफ देखिए आप, तो बारिश कहीं ना कहीं बढ़ रही है। गुजरात की तरफ देख लीजिए आप, बारिश में बाढ़ का रूप ले लिया है, तो इसीलिए अब बारिश कहीं ना कहीं बढ़ रही है। भूकंप अभी मिजोरम में आया है, कल की बात कर रहा हूं, मिजोरम में कल भूकंप आया है, वो भी 4 पॉइंट के समथिंग का ही भूकंप है, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि भूकंप यहां पर अभी आते रहेंगे, भूकंप यहां पर अभी आते रहेंगे। और कल परसों की एक वीडियो में बताया है कि दिल्ली में थोड़ा सा सावधानी रखनी चाहिए, दिल्ली में भूकंप आने के चांसेस यहां पर बढ़ रहे हैं। स्पेशली मैंने जगह भी बताई थी कि कहां पर भूकंप आने वाला है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो प्लीज जाके देखिएगा, आई बटन पर उसका लिंक जरूर आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इसके अलावा अब जो दो र्यूमर्स यहां पर फैल रहे हैं उनके बारे में फटाफट से बताना चाहूंगा। एक र्यूमर बहुत ज्यादा फैल रहा है कि नवंबर में वायरस आने वाला है, नवंबर में वायरस आने वाला है, नवंबर में वायरस नहीं आने वाला है। आखिर क्यों आएगा नवंबर में वायरस, किसी ने ये जानने की कोशिश नहीं करी। सबने बस ये सुना कि नवंबर में वायरस आने वाला है और उस बात को लेके बैठ गए, उस बात को लेके पीछे पड़ गए। और कहीं ना कहीं मेरे पास हजारों ऐसे मैसेज आए कि जिसमें सर नवंबर में कोई वायरस आने वाला है उसके बारे में आप बता दीजिए। मैं आप सभी से बोल बोल चुका हूं बार बार कि नवंबर में कोई भी वायरस अभी आने की उम्मीद नहीं है। उसका पुख्ता पुख्ता जो कैलकुलेशन है, परफेक्ट जो कैलकुलेशन है वो मैं लेके आ रहा हूं आपके पास। थोड़ा समय ज़रूर लग रहा है, काफ़ी सारी वीडियोस बना रहा हूं और भी बहुत काम है, प्लस कैलकुलेशन में टाइम लगता है। थोड़ा सा आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि पेशेंस बनाए रखें, कैलकुलेशंस में समय लगता है, इसीलिए कैलकुलेशन शायद थोड़ी सी अच्छी चली जाती है, क्योंकि जल्दबाजी में कैलकुलेशन करने के कारण कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो होती है वो छूट जाती है। तो इसीलिए एक वीडियो लेके आ रहा हूं, उस वीडियो में आपके सारे सवालों के जवाब होंगे और उस वीडियो में आपके सारी क्वेरीज के मैं सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों अगली अगर हम यहां पर बात करें तो रिकवरी रेट जो है वो दिल्ली की, तमिलनाडु की काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो रही है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है। और ये दोनों जगह जो हैं जहां पर केसेस जो हैं वो रिकवरी रेट से कम हो चुके हैं। रिकवरी रेट जो है इन दोनों जगहों पर बढ़ चुकी है और केसेस जो है यहाँ पर कम हो चुके हैं। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है दोस्तों कि यहाँ पर आप देखिए रिकवरी रेट बढ़ रही है, इंडिया की रिकवरी रेट बढ़ रही है, वैक्सीन की न्यूज़ हमारे सामने आ रही है। और जो मैंने टाइम फ्रेम बताया है, जो बहुत ज़्यादा र्यूमर्स चल रही हैं कि वैक्सीन उस टाइम में रिलीज़ होंगी नहीं होंगी, क्या होगा क्या नहीं होगा, वैक्सीन को आने में छः महीने लगते हैं, आठ महीने लगते हैं, दो साल लगते हैं, बहुत ज़्यादा र्यूमर्स हैं। बट मुझे इतना पता है कि उस टाइम फ्रेम में वैक्सीन से रिलेटेड हमें फिर कोई न्यूज़ मिलेगी। जब मैंने बोला था जून में मिलेगी, जून में हमें मिली है, तो वापस मैं बोल रहा हूँ कि उस समय में हमें मिलेगी, तो उस समय में हमें वापस न्यूज़ ज़रूर मिलेगी। और ये पूरे पूरे चांसेस हैं, हवा वाली बात नहीं है, ये हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं कि वैक्सीन की न्यूज़ यहां पर मिलेगी, क्योंकि ग्रह गोचरीय व्यवस्था ये बताती है जब मंगल देव अपनी स्वराशि में प्रवेश करेंगे तो वो बहुत ज्यादा सहायता करेंगे इस चीज को हटाने में। जब गुरु यहां पर मार्गी होंगे तो वो और भी ज्यादा सहायता करेंगे। जब राहु केतु का राशि परिवर्तन होगा तो वो भी सहायता करेंगे। तो इसीलिए जब काल सर्प ब्रेक होने वाला है ये, तो ये भी सहायता करेगा। तो इसीलिए हर एक प्लेनेट जो है वो सहायता करने के लिए अभी है। Every planet is going to help us now. So we have to increase our immunity, we have to increase our thought now, we have to increase our positivity now. This is the time to increase the positivity, this is the time to increase immunity. It is up to us that how we will use and how we will increase our immunity and our positive thoughts for us. That is very very important. ये बहुत ही ज्यादा जरूरी बात है। हम किस तरह से अपने आप को, अपनी पॉजिटिविटी को, अपनी सोल को यूज करते हैं, ये अब हमारी जिम्मेदारी है। एक छोटा सा सवाल जो है वो सबके दिमाग में है और बार-बार मेरे पास ये सवाल आ रहा है कि केसेस क्यों बढ़ रहे हैं, आप इसका प्रेडिक्शन क्यों नहीं कर रहे हैं। मैं बार-बार बोल चुका हूं कि रिकवरी रेट का केसेस जो, अ, कैलकुलेशन है वो फिर भी पॉसिबल है, बट इन्फेक्शन रेट का कै-, कैलकुलेशन है वो पॉसिबल नहीं है। That is the karma in the person's hand. ये कर्मा है जो आप लोगों के हाथ में है। केसेस बढ़ाने का काम आप लोग कर रहे हैं, ना कि एस्ट्रोलॉजिकल प्लैनेट्स कर रहे हैं। The planetary positions are here to support you. जहां पर केसेस बढ़ रहे हैं वहां पर आप कंसिस्टेंटली देखिएगा कि रिकवरी रेट बढ़ रही है। कल की रिकवरी रेट 20,000 प्लस थी जो कि किसी चैनल पे नहीं बताई गई। तो इसीलिए आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज थोड़ा सा ध्यान दें और थोड़ा सा पॉजिटिव रहें। वीडियो को प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं, किसी और चीज़ के बारे में पूछना चाहते हैं, अपने लिए कुछ कंसल्टेंसी करवाना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद कर सकूं और आपके, अ, कुंडली से रिलेटेड अगर कोई सवाल आपका है तो उसकी मैं पूरी तरह से आपकी मदद कर सकूं। कुंडली एनालिसिस मैं पेड करता हूं, मैं वीडियो पर बता रहा हूं ताकि कोई किसी को कंफ्यूजन ना रहे। धन्यवाद।